हे भगवान, हे जगदीश्वर, हे विधाता, आप जो भी हैं जैसे भी हैं, अभी अंजली में समाय जल को साच्छी मानकर, अपने आपको अपने संपूर अस्तित्तो को आपको समर्पित करता हूँ हे प्रभू, हे दिन दियाल, मैं सदा से आपको अपनी मायय युक्तेहंकार में बुद्धी की प्रेंगना से जानने का प्रियास करता रहा है, आप से वो सब मांगता रहा है, जो मेरी बुद्धी को स्रेष्ट लगा, परंतु हे नाथ, अब मैं गंगा जल को साच्छी मान कर, अपने जीवन का संपूर दायत्व आपके हाथों में सौफता हूँ, अब आपको जो स्रेष्ट लगे, वो ही क्रिपब मुझे प्रदान करेंगा। तो एक बार जरूर जरूर कीजीगा। ये भावपूर समत पर सभी धर्म मजयब के लोगों के लिए आत्म कल्याण कारी है, क्योंकि सब का मालिक एक है। अभी तक अरपड़ नहीं किया है। यदि आपको लगता है कि इससे आपके आराध्य का अपमान होगा, आपके इस्टिदेव नाराज हो जाएंगे। तो मैं इसके जबाब में यह कहूंगा कि हमारे जगत प्रभू हमारी तरब मानवी भावनाओ के गुलाम नहीं है। वो भावनाओ के बंधन से परे हैं। अपने प्रभू को सीमाव में बाधने और बाठने वाले हम सोय में। हमारे प्रभू असीम हैं, आनन्त हैं, घटगटवासी हैं, सर्व्यापी हैं, वो ही निराकार हैं, वो ही साकार हैं, वो हमारे ज्ञान और बुद्धी से परे हैं। जिन्हें हम ज्ञान और बुद्धी के प्रयास से कभी नहीं समझ सकते हैं यदि उन्हें आंसिक रूप से जाना जा सकता है पाया जा सकता है तो वो है पूड समरपड और पूड विश्वास से ऐसा करुड़ा सागर ने स्री भागवत गीता में भी बताया है यदि आप निस्पत छभाव से पूड समरपड करने में सफल हो गए तो मैं दावा करता हूँ कि आपके आप एक दिन भाव भी हो रोकर रोप पड़ेंगे कि आपके भाई ने आपको कितना अनमोल धन्दे दिया है भलवान मेरी नईया उस पार लगा देना अब तक तुम ने भाया है आवे विनिवादे न मन अंस चोगे मोते तुम ग्यान शरो रोप एक बुंद सुधारस की अमको भी बिलादे भगवान मेरी नईया उस पार लगा देना अम तक तुम ने भाया है आवे विनिवादे न मन अंस चोगे मोते तुम ने भाया है